नमस्कार दोस्तों, मैं ललन कुमार स्वागत करता हूं आप सभी का मेरे YouTube channel SBI life insurance advisor में। आप में से एक व्यूअर हैं जिनका नाम प्रभाकर कुमार जी है। प्रभाकर जी ने SBI life का रिटायर स्मार्ट पेंशन प्लान को ले रखा है और इन्होंने रिटायर स्मार्ट पेंशन प्लान से संबंधित एक सवाल किया है। प्रभाकर जी ने सवाल किया है कि इन्होंने SBI life retire smart pension plan को पिछले साल लिया था। फिनेंशियल कंडीशन अच्छी ना होने के कारण और प्रीमियम का अमाउंट बड़ा होने के कारण अब ये अपनी पॉलिसी को आगे नहीं चला सकते। ये अपनी पॉलिसी को सरेंडर करना चाहते हैं और जानना चाहते हैं कि मिस्टर प्रभाकर जी कैसे अपनी SBI life retire smart pension plan को सरेंडर कर सकते हैं, पॉलिसी को सरेंडर करने के लिए उन्हें कौन-कौन सा डॉक्यूमेंट चाहिए और जब वे पॉलिसी को सरेंडर कर देंगे तो क्या उन्हें कंपनी के माध्यम से कोई रिसिप्ट प्राप्त होगा। तो इसकी पूरी जानकारी कि यदि आप SBI life retire smart pension plan को या SBI life insurance की किसी भी पॉलिसी को सरेंडर करना चाह रहे हैं तो पॉलिसी को कैसे सरेंडर कर सकते हैं, पॉलिसी को सरेंडर करने के लिए क्या-क्या डॉक्यूमेंट चाहिए, इसकी पूरी जानकारी आप लोगों को इस वीडियो के माध्यम से मिलने जा रहा है। तो कृपया करके वीडियो को ध्यानपूर्वक देखें और सुनें। तो सबसे पहले हम बात करते हैं कि हमें पॉलिसी को सरेंडर करने के लिए कौन-कौन से डॉक्यूमेंट की ज़रूरत पड़ती है। जब आप पॉलिसी को परचेज करते हैं तो कुछ समय बाद आपके घर पर स्पीड पोस्ट के माध्यम से एक बॉन्ड आता है। पॉलिसी को सरेंडर करने के लिए सबसे पहले आपके पास उस बॉन्ड का होना बहुत ही आवश्यक है। उसके बाद पॉलिसी लेते समय जिस बैंक अकाउंट का डिटेल आपने दर्ज करवाया था उस बैंक अकाउंट के पासबुक का फोटोकॉपी, आपका पैन कार्ड, आपका आधार कार्ड, एक पासपोर्ट साइज का फोटो और आपका वह मोबाइल नंबर जो आपने पॉलिसी लेते समय रजिस्टर्ड कराया था वह, प्लस में सरेंडर फॉर्म, इन सभी डॉक्यूमेंट की आपको ज़रूरत पड़ती है। सबसे पहले आपको अपने सभी ज़रूरी दस्तावेजों को अपने पास रख लेना है, उसको लेकर SBI life insurance के ऑफिस में जाना है और वहां से सरेंडर फॉर्म को लेकर उसमें जो भी जानकारी आपसे पूछी जाती है उन सभी जानकारियों को सही-सही भरकर जो डॉक्यूमेंट मैंने आपको बताए उन सभी डॉक्यूमेंट को जमा करना होता है। डॉक्यूमेंट और सरेंडर फॉर्म जमा करने के बाद उस समय आपको वहां से एक रिसिप्ट प्राप्त होता है। उसके बाद जब SBI life insurance private limited company द्वारा आपके फॉर्म को एक्सेप्ट कर लिया जाता है तो आपके रजिस्टर्ड मोबाइल पर जो आपने पॉलिसी लेते समय रजिस्टर कराया था उस पर आपको अपडेट दे दिया जाता है।
लेकिन अब हम बात मिलने वाले पैसों की करें तो SBI life retire smart pension plan एक यूनिट लिंक्ड इंश्योरेंस प्लान है। मिस्टर प्रभाकर जी ने यहाँ सिर्फ एक साल पॉलिसी को चलाया है और SBI life retire smart pension plan में पहले पाँच साल का लॉकिंग पीरियड होता है। तो जब तक आपके पॉलिसी टर्म का लॉकिंग पीरियड यानी कि पहले पाँच साल पूरे नहीं हो जाते तब तक आपका पैसा आपको वापस नहीं मिलता है। सरेंडर फॉर्म एक्सेप्ट होने के बाद जैसे ही आपके पॉलिसी टर्म का पाँच साल पूरा हो जाएगा, पॉलिसी टर्म के छठे साल पहले वीक में आपको आपका पैसा मिल जाता है। यहाँ पर यदि मिस्टर प्रभाकर कुमार जी अपनी पॉलिसी को सरेंडर ना भी करें तो लॉकिंग पीरियड के समाप्त होने के बाद पॉलिसी टर्म के छठे साल फर्स्ट वीक में उन्हें उनका पैसा वापस मिल जाएगा, क्योंकि SBI life retire smart pension plan एक यूनिट लिंक्ड इंश्योरेंस प्लान है। इसमें यदि आप एक साल या दो साल प्रीमियम देने के बाद आगे का प्रीमियम नहीं भरते हैं तो कंपनी द्वारा तीन साल तक वेट किया जाता है। जो तीन साल तक कंपनी वेट करती है इसे रिवाइवल पीरियड कहा जाता है। रिवाइवल पीरियड के दौरान यदि आप चाहते हैं कि हम अपनी पॉलिसी को दोबारा से चलाएं तो जितना आपका पिछला प्रीमियम बचा हुआ है उसका भुगतान करके पॉलिसी को कंटिन्यू चला सकते हैं। और यदि आप रिवाइवल पीरियड के दौरान भी अपनी पॉलिसी को नहीं चलाते हैं तो जैसे ही आपके पॉलिसी टर्म का पाँच साल यानी कि लॉकिंग पीरियड समाप्त होता है तो पॉलिसी टर्म के छठे साल फर्स्ट वीक में आपको आपका पैसा वापस मिल जाता है। तो उम्मीद करता हूं आप लोग जान चुके होंगे कि यदि आप अपनी SBI life retire smart pension plan को बंद करना चाहते हैं तो किस तरीके से आप अपनी पॉलिसी को बंद करके अपने पैसों को वापस पा सकते हैं। उम्मीद करता हूं आप लोगों को यह वीडियो पसंद आया होगा। यदि आप लोगों को वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि SBI life insurance advisor channel के माध्यम से जो भी वीडियो अपलोड किया जाए उसका नोटिफिकेशन आप लोगों को आसानी से मिल सके। इस वीडियो के माध्यम से बस इतना ही, फिर मिलेंगे नेक्स्ट टाइम एक नए टॉपिक के साथ। जय हिंद, जय भारत।